हेलो माय फ्रेंड्स एंड मेरे प्यारे बच्चों, मैं कुमकुम अपने चैनल चिल्ड्रंस कॉर्नर में आप सबका वेलकम करती हूँ और आप लोगों के सामने आज मैं कुछ नई एक्टिविटीज़ लेकर आई हूँ। पहले मैं लास्ट एक्टिविटीज़ का थोड़ा सा आप लोगों के माइंड में रिकॉल करा दूँ। जो मेरी लास्ट एक्टिविटी थी वो एक वॉल हैंगिंग की तरह से थी, जिसमें आपको बहुत मज़ा आया होगा, आपका होमवर्क पूरा हुआ होगा, बच्चों ने एंजॉय भी किया होगा। तो चलिए हैं, चलते हैं अब हम आज की एक्टिविटी के लिए, जिसको हमने इस तरीके से बनाया है कि जितनी आपकी मेहनत है या बच्चों ने जो एंजॉय किया है वो उनके माइंड में क्लियर हुआ है या नहीं, या आपकी जितनी मेहनत है वो उसमें आप सक्सेस आपको मिली है या नहीं। चलिए देखिए, फर्स्ट एक्टिविटी हमारी ये है। इस तरीके से मैंने एक चार्ट पेपर को फोर सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है और कुछ मैंने अल्फ़ाबेट्स काट लिए हैं और उनको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में रखा है। अब क्या करना है हमें, बहुत मज़ेदार चीज़ मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। अब आप लोग बच्चों को अचानक ही कोई अल्फ़ाबेट बोलेंगे और वो बच्चा यहाँ से अल्फ़ाबेट उठाएगा और उसको कहेंगे, बेटा जो भी मैं आप अल्फ़ाबेट उठा रहे हैं या जो हमने अल्फ़ाबेट बोला है आपको उसी कलर के ऊपर रखना है। हो सकता है छोटे बच्चे पेस्ट ना कर पाएँ, तो सपोज़ करिए आपने बोला डी, बच्चे ने इसको ढूंढा, फाइंड किया, कोशिश करी और डी ये उसने उठाया। फिर आपने कहा बेटा ये तो आपने पिक कर लिया, लेकिन ये किस कलर का है, उस कलर के ऊपर आपको रखना है। उसने बता दिया मम्मा ये इस कलर का है और इस तरीके से रख दिया। उसके बाद नेक्स्ट आपने बोला, सपोज करिए आपने बोला सी और जी। अब सी और जी में बच्चा अलग अलग भी आप सेपरेट करके भी बोल सकते हैं और एक साथ भी बोल सकते हैं। तो हमने अलग बोला, पहले हमने बोला बेटा जी, जी उसने फाइंड किया, उठाया और उस कलर के ऊपर रख दिया। फिर आपने उससे पूछा बेटा ये कौन सा कलर है, उसने आपको बता दिया ग्रीन कलर है। तो आपको ये पता लग गया कि बच्चे के माइंड में ये कलर और अल्फ़ाबेट दोनों ही क्लियर हैं। आप ज़रूरी नहीं है कि पूरा ए टे ए से लेके जेड तक आप बोलें, जहाँ तक आपने सिखाया है इन चार पाँच दिन में वहीं तक आपको बोलना है। अब ये हमारी एक एक्टिविटी कंप्लीट हो गई, बच्चों ने मज़ा किया, आपको भी अच्छा ही लगा होगा और आपका भी एक होमवर्क बढ़ाती जा रही हूँ मैं। उसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी है मेरी सेकंड, ये भी बहुत, ये मम्मी और बच्चों के बीच की है, इसमें आपको बहुत मज़ा आएगा। अब इस सेकंड एक्टिविटी में मैंने टू टाइप्स के या टू शीट्स ली हैं और इसमें ए टू जेड एक्टिविटी के लिए पूरा अल्फ़ाबेट लिखा है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप लोग यही लिखें, जितना आपने अपने बच्चों को सिखाया है उतना ही आप अल्फ़ाबेट लिखें। अब देखिए उसके बाद क्या हम लोगों को मज़ा करना है। एक हो गई मम्मा की एक्टिविटी शीट, एक हो गई बच्चे की। आपने कहा बेटा चलिए हम गेम खेलते हैं। आपने एक स्केच पेन लिया और ये अपने पास रख ली, ये वाला आपने शीट बच्चे को दे दी और उसको भी एक स्केच पेन दे दिया। और उसके बाद आपने कहा कि सॉरी, उसके बाद आपने कहा बेटा चलिए हम, मैं एक अल्फ़ाबेट बोलूँगी, उसके बाद हम दोनों उस अल्फ़ाबेट को काटेंगे, उसको हाइड करेंगी आप, क्योंकि बच्चे ना बहुत मज़ेदार होते हैं, वो झांकने की उनके अंदर एक आदत होती है। तो आपने सपोज़ करा बोला सी और उसको भी बोला सी, तो आपने सी क्रॉस किया, बच्चे ने सी क्रॉस किया। उसके बाद आपने दूसरा अल्फ़ाबेट लिया, इसी तरीके से बोला। फिर आपने बच्चे से कहा कि बेटा अब आप कोई भी अल्फ़ाबेट बोलिए, देखिए अब मम्मी को आ रहा है या नहीं आ रहा है, मम्मा को आ रहा है या नहीं आ रहा है। फिर उसने अगर बोलता है, जो भी आपने जहाँ तक अल्फ़ाबेट सिखाया उसने बोला एफ़, तो आप ना एफ़ मत काटिए, आप उसकी जगह दूसरी कोई अल्फ़ाबेट लेकर के कट करिए और फिर बच्चे को दिखाइए। और उसने तो अल्फ़ाबेट उसको पता है, उसने एफ कर, कट कर लिया, फिर आप उसको दिखाइए, अगर उसके माइंड में बिल्कुल क्लियर होगा तो वो कहेगा मम्मा आप रॉन्ग हैं, आपने गलत किया है, तो उसको मज़ा आएगा कि देखिए मैं, मैंने विन कर लिया और मम्मा हार गई। इस तरीके से बच्चे की एक्टिविटी के इस, इस एक्टिविटी के थ्रू उसका रिकग्नाइजेशन आप उसको स्ट्रॉन्ग कर सकेंगी और उसको इस एक्टिविटी में मज़ा भी आएगा। चलिए अब हम चलते हैं थर्ड एक्टिविटी की तरफ, उसमें भी आपको मज़ा ही आना है, मुझे पूरा विश्वास है। अब इसमें हमने बलून बना लिए है, इस तरीके से बलून बनाकर उसमें हमने अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं। अल्फ़ाबेट्स लिखने के बाद हम इसमें देखिए क्या करेंगे, हम कहेंगे बेटा मुझे एफ अल्फ़ाबेट जो है वो ऑरेंज कलर का चाहिए। तो बच्चा क्या करेगा, आपने उसके पास स्केच पेन रखे हुए हैं या जो भी आप उसके लिए कलर यूज़ करती हैं रख लीजिए, और आपने उससे कहा एफ़ मुझे चाहिए ऑरेंज कलर का, तो बच्चा फटाफट, और बेटा जल्दी से दीजिए मुझे, उसमें से कलर देखेगा, बहुत ज़्यादा कलर मत रखिएगा, कंफ्यूज हो जाएगा ना बच्चा, तो इसलिए मैं चाह रही हूँ थोड़े से ही कलर रखिएगा, और फिर उसको वो उसमें फिल करेगा। आप कहेंगे वेरी गुड, बहुत बढ़िया, उसको इनकरेज करेंगी। फिर आप इसी तरीके से और दूसरा अल्फ़ाबेट बोलेंगी, प्लस कलर भी बोलेंगी, दो तीन वो करेंगी। फिर आप बच्चे से फिर वही करेंगी कि नहीं बेटा वहाँ मम्मी को भी तो टेस्ट लीजिए, मम्मी के संग भी तो गेम खेलिए, मम्मी ने तो कुछ करा ही नहीं। फिर आप वही करेंगी और गलती करेंगी, गलती करने के बाद फिर बच्चे से पूछेंगी, बच्चे को मज़ा आएगा, हो सकता है वो आपके ऊपर हंसे भी, और मैं तो चाहती हूँ बच्चे हंसे तो हम लोगों को भी अच्छा लगता है। इस तरीके से ये थर्ड जो हमारी सॉरी थर्ड एक्टिविटी है, उसमें बच्चे का क्या क्या चीज़ें रिकॉग्नाइज हो रही है, एक तो अल्फ़ाबेट, स्पीच भी इसमें हल्की सी क्लियर हो रही है और कलर फिर से हमारे क्लियर हो रहे हैं कि बच्चे को कलर का रिकॉग्नाइजेशन क्लियर हुआ है या नहीं। अब चलते हैं फोर्थ एक्टिविटी की तरफ, वो भी बहुत मज़ेदार है। देखिए फर्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड जो वीडियोस थी उसकी फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमें फ्लैश कार्ड के थ्रू बच्चों को अल्फ़ाबेट्स क्लियर करने हैं। वो क्यों? जिससे उनके माइंड में सिर्फ अल्फ़ाबेट्स की पिक्चर क्लियर हो, एप्पल एंट कैट डॉग की क्लियर नहीं हो, क्योंकि बच्चे उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अब उसके लिए हम क्या करेंगे, अपने रूम में ऐसी जगह पर ये अल्फ़ाबेट्स लगा देंगे। अगर सपोज़ करिए बच्चों को आपने आर तक सिखाया है तो उसको सीक्वेंस में नहीं रखेंगे, ए टू आर के अल्फ़ाबेट्स बनाएंगी फ्लैश कार्ड में, कलरफुल बना लीजिए आप या किसी दूसरे फॉर्म में कर लीजिए। और फिर उसके लिए क्या करना है, आपको फर्स्ट अल्फ़ाबेट पे अपने बच्चे की हेल्प करनी है। वो कैसे? आप कहेंगे बेटा मैं ए बोल रही हूँ, प्लीज़ मुझे ए ढूंढ के दे दीजिए। उसने आपको दे दिया और आपने वो रख लिया। अब आपने उससे पूछा बेटा बी कहाँ है, बी ढूंढ कर लाइए, वो भी आपकी एक हेल्प हो गई। जबकि हमें दो पे नहीं करनी है, एक पर ही करनी है। चलिए कोई बात नहीं, फिर भी फिर उससे पूछे बेटा बी के बाद आफ्टर बी, तो वो ढूंढेगा और उसको फाइंड करेगा। फाइंड करिए बेटा जल्दी से, टाइम ओवर हो रहा है। इस तरह से बच्चे को हमें इनकरेज करना है। वो जल्दी जल्दी ढूंढेगा, देखेगा, मज़ेदार तरीके से आपको ला करके देगा। इसी तरीके से सीक्वेंस के थ्रू फिर उससे कहिए सी के बाद क्या आता है, डी के बाद क्या आता है, बच्चा फटाफट फटाफट ढूंढ के ला रहा है। और उससे पूछिए कि कौन सा अल्फ़ाबेट है। जब आप उससे पूछेंगे क्या है, तो उससे उसकी जो स्पीच की प्रॉब्लम अगर है बाई चांस, तो वो भी आपकी क्लियर हो जाएगी और आप उसके ऊपर कुछ ना कुछ काम कर सकेंगी। इस तरीके से ये हमारी सारी एक्टिविटीज़ कंप्लीट होती हैं। और मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि मेरी इन वीडियोस के संग आप लोगों को बहुत हेल्प मिल रही होगी। और मैं ये चाहती हूँ अगर मेरी कुछ कमी रह गई हो या आप लोगों को कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई हो या बच्चों को मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है, आप दोनों ही चीज़ें प्लीज़ मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में लिख करके तो बताइए। मुझे पता तो लगे कि आप कितना सक्सेस हो रही हैं और मैं भी कितनी सक्सेस हो रही हूँ। आप मेरी वीडियो को लगातार देखते रहिए, प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि जो लॉकडाउन डाउन का टाइम है ये बहुत ही हम लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक बन चुका है, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि इस साल हमारे नन्हे मुन्ने बच्चे स्कूल की भी शक्ल देख पाएंगे, नहीं देख पाएंगे। और कोशिश करिए कि इसके बाद हम लोग थोड़ा सा स्कूल वे मेथड में, अभी तक तो हम लोग प्ले वे मेथड में चल रहे हैं, एक हफ्ते के बाद दो तीन वीडियो देने के बाद मैं प्ले वे मेथड में आ जाऊंगी। आप लोग चिंता ना करें, मैं आपके साथ हूँ। Thank you very much. आप लोग मुझे इतना टाइम देते हैं, इतना अप्रिशिएट करते हैं, बस यही आपसे आशा है। Okay, thank you.